देखो अभी हमने देखा था chloroplast कहाँ होता, अब आ जाते हैं chloroplast के अंदर। ये एक chloroplast का स्ट्रक्चर है, ठीक है। इस chloroplast के अंदर में ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो है इन्हें कहते हैं स्ट्रोमा लैमेला या फिर थाइलेकॉइड। स्ट्रोमा लैमेला कहेंगे या फिर क्या कहेंगे, थाइलेकॉइड। और ये जो थाइलेकॉइड्स है इनका जो बंडल होगा इसे कहेंगे ग्रेनम। सिंगुलर हो जाएगा ये ग्रेना, अदरवाइज ये क्या है, ग्रेनम, ठीक है। ये ग्रेनम दिखाई दे रहे हैं हमें कई सारे यहाँ पे, ठीक है। और ये क्या है, थाइलेकॉइड दिखाई दे रहे हैं। इसके अंदर ना स्टार्च ग्रेन होगा। <clears throat> कल हमने बात की थी कि जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज वो किसमें स्टोर होता है, स्टार्च में के फॉर्म में स्टोर होता है। एक्चुअल में क्या होता है, ग्लूकोज होता है वाटर सॉल्युबल। अगर वो वाटर सॉल्युबल है तो वो कहते हैं क्या होगा, लीफ में जो ट्रांसपीरेशन है उसके साथ बाहर निकल सकता है हाइड्रोथोड से। लेकिन उसे क्या कर लेते हैं, वो एक इनसॉल्युबल फॉर्म में स्टोर करता है। That insoluble form is starch. और स्टार्च जो है ना वो ग्रेन, छोटे छोटे टुकड़ों के फॉर्म में स्टोर होता है। तो ये एक स्टार्च ग्रेन है। ये पूरा किसका डायग्राम है हमारे पास, chloroplast का। ये इसकी chloroplast एनवेलप है, ठीक है, पूरा। अब ये जो खाली जो स्पेस हो जाता है, रह जाता है, ये जो खाली स्पेस है, it is called stroma या फिर मैट्रिक्स। ध्यान रखना, ये खाली स्पेस को स्ट्रोमा या मैट्रिक्स कहेंगे। जो ये थाइलेकॉइड है इसे स्ट्रोमा लैमिला कहेंगे। ये थाइलेकॉइड्स का जो बंडल है उसे क्या कहेंगे, ग्रेनम कहेंगे। ये क्लियर हुआ। जो एक्चुअल में फोटोसिंथेसिस होता है वो इसके अंदर प्रेजेंट, इसके अंदर होता है, क्योंकि जो क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल किसके अंदर स्टोर्ड है, थाइलेकॉइड के अंदर। अब थाइलेकॉइड के अंदर स्टोर है तो क्लोरोफिल अगर थाइलेकॉइड के अंदर है तो जो भी फोटोसिंथेसिस होगा वो कहाँ पे होगा, chloroplast के अंदर।